नमस्ते सद्‌गुरु, मैं हर्षिता हूँ। मेरा सवाल ये है कि नर्क या स्वर्ग की धारणा के बारे में आपके क्या विचार हैं?
देखिए, जिन लोगों ने खुद को नर्क बना लिया है वो हमेशा स्वर्ग जाने के सपने देखते रहते हैं। हाँ, अगर यहां बैठे हुए मैं आनंद में मग्न हूं पूरी तरह से, मेरी आंखों को देखिए, लगता है कि मैं हमेशा नशे में हूं। हाँ, कभी किसी नशीली चीज को नहीं छुआ, मगर ये दुनिया की सबसे जटिल केमिकल फैक्ट्री है। कैसा है? आप सहमत हैं? सवाल बस ये है कि आप इस केमिकल फैक्ट्री के बढ़िया सीईओ हैं या खराब सीईओ। अगर आप अच्छे सीईओ होते तो आप इसे हर समय आनंदित रखते, सही केमिस्ट्री। अगर आप एक खराब सीईओ हैं तो आप बुरी केमिस्ट्री पैदा करेंगे और सोचेंगे कि ये इसके या उसके या उसके कारण है। तो किसी वजह से लोग दुखी महसूस कर रहे हैं, उनकी केमिकल फैक्ट्री उनकी मर्जी के अनुसार नहीं चल रही है। वो उसे उदासी कह सकते हैं, वो उसे दुख कह सकते हैं, वो उसे डिप्रेशन कह सकते हैं। जब ये नर्क जैसा महसूस होता है तो हम उम्मीद करते हैं कि जब हम वहां ऊपर जाएंगे तो वहां सब कुछ शानदार होगा। हर्षिता यानी आनंद मग्न। एक बार ऐसा हुआ, यह घटना अलाबामा की है। आप अमेरिका की अलाबामा स्टेट के बारे में जानती हैं? ये अलग तरह की स्टेट है, बिल्कुल कट्टर धार्मिक स्टेट। तो एक संडे स्कूल में संडे स्कूल का शिक्षक जोर शोर से भाषण दे रहा था, पूरे जोश और पूरी ताकत के साथ। और दुर्भाग्य से श्रोता आपकी तरह नहीं थे, वो सब छोटे बच्चे थे। ये कम उम्र में पकड़ो की नीति है। वो पूरे जोश से भाषण दे रहा था और बच्चे इस तरह बैठे हुए थे। वो अचानक रुका नाटकीय असर के लिए। उसने रुककर पूछा, स्वर्ग जाने के लिए तुम्हें क्या करना होगा?
Little Mary in the front bench.
आगे की बेंच पर बैठी नन्ही मैरी खड़ी हुई और बोली, अगर मैं हर रविवार चर्च का फर्श साफ करूं तो मैं स्वर्ग चली जाऊंगी। बिल्कुल सही। एक और नन्ही सी बच्ची बोली, अगर मैं अपनी पॉकेट मनी अपने गरीब दोस्त के साथ साझा करूं तो मैं स्वर्ग चली जाऊंगी। सही कहा। एक और लड़के ने कहा, अगर मैं जरूरतमंद लोगों की मदद करूं तो मैं स्वर्ग चला जाऊंगा। सही कहा। पीछे की बेंच पर बैठा नन्हा टॉमी खड़ा हुआ और बोला, सबसे पहले आपको मरना होगा।
तो यही योग्यता है। स्वर्ग जाना है तो आपको मरना होगा। जब आप मरते हैं तो आपकी परंपरा के अनुसार हम आपको दफनाएँगे या जलाएँगे या काटकर पक्षियों के आगे फेंक देंगे। हाँ, इनमें से एक चीज होगी आपकी परंपरा के अनुसार। एक चीज साफ है कि आप अपने शरीर को वापस धरती में डालेंगे और यह बहुत इको फ्रेंडली काम है। तो आपने अपना शरीर छोड़ दिया और स्वर्ग चले गए। अब स्वर्ग में क्या है? हिंदू स्वर्ग में खाना बहुत अच्छा है। अगर आप खाने पीने के शौकीन हैं तो आपको हिंदू स्वर्ग जाना चाहिए। नल खुद आपके लिए खाना पकाएँगे, वो सबसे बढ़िया शेफ हैं। अगर आप दूसरी तरह के स्वर्ग में जाएँगे तो सफेद गाउन वाली महिलाएँ बादलों में हर तरफ तैरती रहेंगी। अगर आपको वैसा माहौल पसंद है तो आप वहाँ जाइए। अगर आप दूसरे स्वर्ग में जाएँगे तो आपको हूरों वाली समस्या होंगी। अगर आपको वही चाहिए तो आप वहाँ जाइए। लेकिन आप वहाँ शरीर छोड़कर गए हैं। मैं पूछ रहा हूँ कि आप अच्छे खाने और हूरों का क्या करेंगे? हेलो, आपके पास शरीर नहीं है, ये सब शरीर की समस्याएँ हैं, है ना?
No body, what do you do with food and virgins?
शरीर नहीं है, आप खाने का और हूरों का क्या करेंगे? हिंदू जीवन शैली में कहा जाता है कि ऊपर स्वर्ग में एक अक्षय पात्र होता है, आप कितना भी खा लें वो हमेशा खाने से भरा ही रहेगा। हाँ, जब आप शरीर के बिना जाते हैं तो खाने का बर्तन हमेशा भरा ही रहेगा और हूरें हमेशा कुंवारी ही रहेंगी। तो हम लंबे समय से ये करते रहे हैं। ये एक सरल तरीका था। आपको पारंपरिक लोगों के मैनेज करने के तरीकों को समझना चाहिए। ये मानव जाति को मैनेज करने का एक तरीका था। आप दुखी हैं, अयो चिंता मत करो, जब तुम वहाँ जाओगे सब ठीक हो जाएगा। तसल्ली। अगर कोई मनोचिकित्सक ऐसा कहे तो ठीक है, लेकिन आपने वाकई उन्हें यकीन दिला दिया कि वहाँ सब कुछ बढ़िया होगा, यहाँ तुम अपनी जिंदगी बिगाड़ लो, तो ये अच्छी बात नहीं है। कोई गहरे दुख में है, चिंता मत करो, जब तुम जाकर ईश्वर की गोद में बैठोगे तो सब ठीक हो जाएगा। ये एक मनोवैज्ञानिक उपाय है, ये चलेगा जब लोग भयंकर दुख में हो, मगर इसे ब्रांड बनाकर हर जगह मत बेचिए, क्योंकि ये इस तरह काम नहीं करेगा।
So, now
अब लोगों के दिमाग में स्वर्ग ढह रहे हैं। दुनिया में शराब और ड्रग्स के सेवन में इतनी बढ़ोतरी इसीलिए हो रही है क्योंकि लोग इसे व्यक्त नहीं कर पा रहे, लेकिन उनके दिमाग में स्वर्ग ढह रहे हैं।
आप में से कितने लोग सोचते हैं कि एक दिन जब मैं स्वर्ग जाऊँगा तो सब कुछ शानदार होगा? मुझे यकीन है ज्यादा लोग नहीं होंगे, लेकिन अगर आप पिछली या उसकी पिछली पीढ़ी में देखें तो ऐसा सोचने वालों की तादाद काफी थी। तो जाहिर है कि इंसानी दिमाग में स्वर्ग ढह रहे हैं, क्योंकि अगर आप तीन सवाल पूछें तो तीनों स्वर्ग ढह जाएँगे। हाँ, तो जब मानव बुद्धि सक्रिय होती है तो वो निश्चित रूप से सवाल पूछेगी। अगर आप सवाल पूछेंगे तो ये चीजें ढह जाएँगी। तो लोग यहीं पर सारे विकल्प आजमा रहे हैं, वो यहीं सारा नशा कर रहे हैं।
That they're getting drunk and drugged right here.
उन्हें सेहतमंद रहने के लिए केमिकल्स चाहिए, शांत रहने के लिए केमिकल्स चाहिए, खुश रहने के लिए केमिकल्स चाहिए, हर चीज के लिए उन्हें केमिकल्स चाहिए। मैं चाहता हूं कि आप इसे जानें। अमेरिका की सत्तर प्रतिशत आबादी दवाओं पर निर्भर है। दुनिया का सबसे संपन्न देश। कोई व्यक्ति और समाज संपन्नता क्यों चाहता है? पहली चीज है कि आप अपना भोजन चुन सकते हैं, अपने पोषण के साधन चुन सकते हैं। दूसरी चीज यह है कि आप अपनी जीवन शैली चुन सकते हैं। खाने के लिए सबसे अच्छी चीजें आपके सामने हैं। जीवन शैली चुनने के लिए भी कई विकल्प मौजूद हैं और इस समाज में सत्तर प्रतिशत लोग दवाएँ खा रहे हैं, प्रिस्क्राइब की हुई दवाएँ। साफ है कि अगर आप आर्थिक विकास करते हैं इंसानी चेतना को विकसित किए बिना, तो हमारी दौलत हमारी सबसे बड़ी समस्या बन जाएगी। तो हम अभी भी आर्थिक विकास की देहरी पर हैं। अभी वो समय है जब हमें मानव चेतना को विकसित करने के लिए जरूरी चीजें करनी होंगी। अगर चेतना के स्तर पर व्यक्तिगत विकास नहीं होता तो आप देखेंगे कि नब्बे प्रतिशत आबादी केमिकल्स का इस्तेमाल करने लगेगी। जब वो केमिकल्स का इस्तेमाल करेंगे, मैं नैतिकता की बात नहीं कर रहा हूं, अगर नब्बे प्रतिशत इंसानी आबादी लगातार केमिकल्स का इस्तेमाल करेगी तो हम जो अगली पीढ़ी पैदा करेंगे वो पीढ़ी हमसे कहीं कमतर होगी, और ये मानवता के खिलाफ एक अपराध है। आने वाली अगली हर पीढ़ी को हमसे कम से कम एक कदम बेहतर होना चाहिए। अगर हम खुद से कमतर पीढ़ी पैदा करेंगे तो हमने मानव जाति के खिलाफ अपराध किया है। हम मानव जाति को पीछे की ओर ले जा रहे हैं और केमिकल्स का इस्तेमाल बढ़ने के साथ यही होगा, और उसमें तेजी से बढ़ोतरी हो रही है। ये चेतना को बढ़ाने का समय है, इसलिए हम यहाँ आपके साथ हैं, कोकेन के बिना आपका दिमाग उड़ाने के लिए।